Hey guys, मेरा नाम मुहिदुवा है, मैं दिल्ली के मुघरजी नगर में Maths का Educator हूँ इस वीडियो में आपको Algebra के X plus 1 by X से topics related जो भी questions exam में हाते हैं उन questions को निकालने की short trick सिखाऊंगा और short trick से पहले basic concept भी सिखा दूँगा ताकि short trick सिखने में आपको और ब्यादा असानी हो Let's begin इस पूरी वीडियो को देखने के बाद अगर X plus 1 by X के format से कोई भी question आएगा Algebra का तो आप उसको जल्दी-जल्दी solve कर लोगे मगर short trick सिखने से पहले मैं मैं focus करता हूँ basic concept पे अगर आपके basic concept 100% clear होएंगे तो आप short trick easily लगा पाऊगे और आपको कोई भी confusion नहीं होएगी examination hall में मगर हम start करते है basic concept इस topic का X plus 1 by X से जितने भी question होएंगे इतने भी question exam में आते हैं मैं सारे के सारे clear कर दूँगा इस वीडियो के अंदर मगर आपको सबसे पहले सीखना है basic concept X plus 1 by X is equal to 6 यह है हमें given अगर तो हमें find out करना है X square plus 1 by X square में बहुत सारे तरीके हैं इस question को कराने के लिए मगर मैं आपसे पहले एक basic formula बताऊंगा A plus B का whole square को formula क्या होता है A plus B का whole square formula होता है A square plus B square plus 2AB तो अगर मैं मानूं यहाँ पर X को A और 1 by X को B तो formula में put करते हैं यहाँ पर X plus 1 by X का whole square is equal to X A का square मतलब की X का square B का square मतलब की 1 by X का square whole square plus 2 into A क्या है यहाँ पर है AX और B क्या है 1 by X तो यहाँ से cancel out हो जागा X और X तो बचे का हमारे पास क्या है यहाँ पर X square plus 1 by X का whole square plus 2 हमें find out करना है X square plus 1 by X का whole square यह find out करना हमें तो हम यह कह सकते है X plus 1 by X का whole square minus यह plus 2 था यहाँ पर आके minus 2 हो जाएगा find out क्या हो जाएगा हमारा जो हमें find out करने के लिए बोला है X square plus 1 by X square यह find out हो जाएगा किस से x plus 1 by x square whole square minus 2 तो हम यह कह सकते हैं जो basic concept था हमें find out करने के बुरा था question के अंदर x square plus 1 by x square is equal to x plus 1 by x square minus 2 यह पूरा का पूरा is equal to 6 है मतलब यह पूरा 6 है 6 का square minus 2 it means 6 का square 36 minus 2 is equal to 34 इसका answer आया x square plus 1 by x square गा मैं इसको ऐसे ही बोल सकता हूँ क्या अगर मैं पूरी इस cheese को x plus 1 by x को मैं ले लूँ m तो m square minus 2 बोल सकता हूँ तो मुझे एक बात पता लगी शौट्ट्रिक यहां से यह आई अगर हमें x plus 1 by x क्या होगा given होगा x plus 1 by x सकर given होगा हमें find out करनी होएगी x square plus 1 by x square की value तो हम क्या लिख सकते हैं m square minus 2 अब आप सोच रहे होगे सर यहां minus 2 याद रखें exam में plus 2 आएगा minus 2 आएगा आप याद नहीं रहता तो पूरी वीडियो देखो मैं एक एक चीज सारी सारी clear कर दूँगा आप exam में confused बिल्कुल भी नहीं होगे कि यहां पर आपको m square plus 2 लगाना है या फिर m square minus 2 लगाना है पूरी वीडियो में पूरा का पूरा में जो basic concept है clear कर दूँगा plus short trick में सारी की सारी सिखा दूँगा x plus 1 by x related जो भी आएंगी तो अभी हमने आप एक short trick सीखी कि अगर हमें x plus 1 by x की format में अगर कोई question given हो x plus 1 by x अगर 4 दे रखा हो या 6 दे रखा हो या फिर 9 दे रखा हो तो हमार से पूछा जाए कि x square plus 1 by x square की value क्या होगी तो हमार को एक short trick पता लगी जो की थी m square minus 2 ठीक है अभी हमने सीखा तो students क्या doubt करते हैं कभी एक बार मैं सारी की साही चीजे clear इसलिए करना हूँ क्योंकि किसी भी student को कोई भी doubt ना है यहाँ पर x square plus 1 by x square is equal to 4 दे रखा है तो मैं find out करना x की power 4 plus 1 by x की power 4 तो student कहते हैं सर यहाँ पर तो आपने बताया था कि x plus 1 by x ही होना चाहिए ऐसा बिल्कुल भी नहीं है यह short trick हर जगा अपलाए होएगी उस जगा पर जगर यहाँ पर जो given है और जो find out करना है हमें और जो हमें find out करना है उसकी power double हो यहाँ पर given था उसकी power थी 1 और जो find out करना है उसकी power है double तो मतलब 1 multiply 2 double हो गया न तो यह short trick उस जगा अपलाए लेगी जहाँ पर जो given है और जो find out करना है उसकी power में double का difference हो मतलब डबल हो अगर यहाँ पर जो given है given है और यहाँ पर जो find out करना है की power 4 है, x की power 2, हमें x की power 2 हमें given है, और हमें find out करना x की power 4, तो 2 का double है 4, तो यह shot trick यहां भी apply होगी, अगर लिखा होगा x की power 4 plus 1 by x की power 4, हमें find out करना होगा x की power 8 plus 1 by x की power 8, तब भी shot trick apply होगी, 4 की power double है 8, double की case में मैं बता रहा हूँ, आपको फिल ट्रिपल भी सिखेंगे हैं, फोर टाइंक भी सिखेंगे हैं, कैसे करते हैं, ठीक है, तो ये शॉट ट्रिक यहां भी अप्लाए होएगी, यहां भी हमें दे रखा है, x square plus 1 by x का whole square is equal to 4, हमारा से पूछा है, x की power 4 plus 1 by x की power 4 क्या होगा, m square minus 2, it means m क्या है, ये 4, तो हमारा क्या आ गया, 4 का square minus 2, 4 का square 16 minus 2 is equal to 14, इसका answer है, किसका x की power 4 plus 1 by x की power 4 का, ये वाला question, पिछे के लिए दो question से थोड़ा सा different है, इसमें हमें दिया गया है, x plus 1 by x is equal to 2, यह हमें given है, और हमारा से पूछा, x की power 4 plus 1 by x की power 4, हमें find out करना है, अब आप सोच रहे होगे, सर, यहाँ पर आवर आपने बताया, ऐसा 1 का double होगा, मगर यहाँ पर तो 4 times है, x की power 1 है, तो यहाँ 4 times है, तो 4 times के लिए formula एक और होता है, x का square plus 1 by x square, ठीक है, और इससे यह निकल जाएगा, ओकि मैंने बताया, आपको power double होनी से ही है, 1 की double यह निकल गई, इससे यह निकल गया, 2 से double 4 हो गया, तो एक बार लगाएंगे m square minus 2, फिर दुबार लगाएंगे m square minus 2, क्यों, एक बार x plus 1 by x की value 2 है, अब हम जो formula लगाएंगे, m square minus 2 is equal to, मतलब की 2 का square minus 2, 2 का square 4 minus 2, 2, यह 2 value किसकी आईए है, x square plus 1 by x square की, वह हमें find out करना है, x की power 4 plus 1 by x की power 4, दुबारा से एक और बार formula लगा देंगे, एक कौन सा, m square minus 2 का, तो हमारा as की value दुबारा से 2 आई थी, तो 2 का square, मतलब की m square minus 2, 2 square, मतलब की 4 minus 2, again 2, तो हमें एक बात पता लग गी, x plus 1 by x is equal to 2 था, तो x की power 4 plus 1 by x की power 4 भी 2 आया, किससे, हमने बीच में इसको डाल दिया, x square plus 1 by x square की, पहले इससे double power इसकी निकाल दी, फिर double power इसकी निकाल दी, दो बर हमने formula यह शॉक्टिक अपलाय कर दी, और अगर हम इस वाले formula से करना चाहें, a square minus 4 a square plus 2, यहाँ भी plus होगा, ठीक है, plus 2, तो हमारा फिर भी answer 2 आगा है, देखो, a का square मतलब की 2 का square मतलब की a की power 4, मतलब 2 की power 4, 2 multiplied 2 multiplied 2 multiplied 2 minus 4 into a का square मतलब की 4 plus 2, 2 to the 4 to the a to the 16 minus 4 to the 16 plus 2, 16, 16 cancel out, answer आया, फिर दुबारा से 2, मगर यह वाला formula आपको याद होना चाहिए, एक की power 4 plus 1 by x की power 4, यह वाला formula आपको याद होना चाहिए, अगर आपको short tick से करना, वो back gear question है, पहले हमें दे रखा था x plus 1 by x और हमें पूछा था x square plus 1 by x square का answer, अब दे रखा हमें x square plus 1 by x square का answer, और हमें पूछा x plus 1 by x की back gear question बोलते हैं, इसको या फिर यह दे रखा हो, यह पूछा गया हो, तो हमारे को दुबारा से लगाएंगे, a plus b का whole square का formula आपको यह हैंगे, दुबारा basic concept से, a square plus b square plus 2 a b, a plus b का whole square, मतलब की x plus 1 by x का whole square is equal to, a का square मतलब की x का whole square, x का square plus b का square, 1 by x का whole square, plus 2 into a क्या था, x into b क्या था, 1 by x, तो फिर दुबारा से formula सेम बनता है, मगर depend करता हमार से पूछा क्या गया है, हमार से पूछा गया है, यह x plus 1 by x, तो हमें यह दे रखा है, पूरा का पूरा, हमारे को निकालना है, x plus 1 by x is equal to x square plus 1 by x का whole square plus 2, और यह square था, यहा पर आके under root हो जाएगा, तो मैं यह बोल सकता हूँ कि x square plus 1 by x square, जो के हमें given था, जो हमें given था, x square plus 1 by x square, इसको हम मान सकते है, m, मतलब यह हो गया m, 14 हो गया m, m plus 2 का under root, under root m plus 2, तो 14 की जगा था, m लगा सकते हम, 14 plus 2, मतलब under root 16 की value क्या होती है, 4, x plus 1 by x क्या आगया, 4, तो हमें back gear question मैं इस तरीके से करेंगे, अगर हमें दे रखा हो, x square plus 1 by x square is equal to 14, हमारे को find out करना हो, x plus 1 by x, तो हम लगाएंगे under root m plus 2, इसका short trick है, निकालने की, x plus 1 by x की, जैसे अभी हमने सीखा, x plus 1 by x is equal to, दे रखा होता है, कुछ भी तो हमें निकालना होता है, x square plus 1 by x square की short trick क्या होती है, m square minus 2, मारे question में कई कई कवार, x minus 1 by x is equal to 3, दे रखा है इस question में, और find करना है, x square plus 1 by x square, बिल्कुल same formula लगाएंगे, a plus b के whole square का, इसमें लगाएंगे, a minus b के whole square का formula, a square मतलब की x square, plus b square मतलब 1 by x का whole square, minus 2 by b, minus 2 into a into b x, क्यान से रोट होता है, minus 2 बचेगा, तो में निकालना है, x square plus 1 by x square, यह हो जाएगा, x minus 1 by x का whole square, minus 2 था, plus 2 is equal to x square plus 1 by x square, ठीक है, तो मतलब मैं कह सकता हूँ, x minus 1 by x हमें given था 3, 3 का square, 9 plus 2, 11, is equal to x square plus 1 by x square, मैं आफिर यह बोल सकता हूँ, x square plus अगर हमें given हो, x minus 1 by x is equal to something, कुछ भी given हो, यहां 3 given है, और हमें निकालना हो, x square minus 1 by x square, तो formula होगा, m square plus 2, मगर हमें दे रखा हो, x plus 1 by x is equal to something, is equal to, तो हमें find out करना हो, x square plus 1 by x square, तो formula होगा, m square minus 2, अगर question में दे रखा हो, x plus 1 by x is equal to 3, और find out करने के लिए, हमें x की cube plus 1 by x की cube, इसको शॉर्ट फार्म होता है माद इसको बेसिक इसकी शॉर्ट ट्रिक होती है M की क्यूब माइनस 3M मगर यह आता कैसे है आपको पहले गजाता हूँ basic concept से इसके लिए हमें पता होना चाहिए A प्लस B को होल क्यूब को फॉर्मूला A प्लस B को होल क्यूब क्या होता है A की क्यूब प्लस B की क्यूब प्लस 3A स्कूर भी प्लस 3AB स्कूर तो हम इसको ऐसे लिखते हैं 3AB A प्लस B ब्रैकेट में हम यहापर 3AB कॉमा ले लेते हैं इन दोनों में से और A plus B bracket में और बहार A की cube plus B की cube तो same as it is रहता है. Is equal to, यहाँ पर हम क्या करते हैं, अब हमें क्या कर रहा हूँ, A की जगा लगा रहा हूँ X और B की जगा लगा रहा हूँ 1 by X, ठीक है, X plus 1 by X का whole cube is equal to A की जगा X का cube, B की जगा 1 by X का cube plus 3ab a की जगा x b की जगा 1 by x तो multiply है मैं तो यहां पर cancel out हो जाते हैं दोनों तो यहां बचता है 3 a plus b मतलब की x plus 1 by x ठीक है अब मैं क्या कर रहा हूँ x plus 1 by x जैसे हमने हर बार ले रहे है x plus 1 by x को m तो यहां ही मली रहा हूँ m m की cube is equal to यहां changement नहीं कर रहे हैं कि हम यह find out करना है x की cube plus 1 by x की cube plus 3 into m तो हमार पास यह positive में है यहां पर आपके negative में हो जाएगा minus 3 m तो मैं एक बात बोल सकता हूँ कि x की cube plus 1 by x की cube क्या होगा m की cube minus 3 m यह short formula है अगर मैं दे रखा हो x plus 1 by x 3 और x की cube plus 1 by x की cube पूछेगा है तो short trick क्या है m की cube minus 3 m क्या है जो x plus 1 by x की value है वो है यहां पर m दो जगा पर ठीक है जैसे पहले दे रखा था x plus 1 by x और यहां दे रखा है x minus 1 by x दुबारा से इसमें same formula लाएगा a minus b का whole cube का यह लगता है a की cube minus b की cube minus 3 a b a minus b a और b की जगा लगा रहा हूँ मैं x minus 1 by x as it is basic concept है यह x की cube minus b मतलब 1 by x की cube minus 3 into x का a का मतलब कहा है x b का मतलब 1 by x तो cancel out हो जाता है और a minus b मतलब x minus 1 by x फिर दुबारा से हमें एक काम कर रहे है x minus 1 by x को हम मान दे है m m की cube is equal to x की cube plus 1 by x की cube minus इसकी दिखा m3 और इसकी दिखा m ठीक है तो मैं यह कहा सकता हूँ x की cube x की cube plus 1 by x की cube का formula क्या है m की cube m की यह minus होगा यहां minus होगा यहां भी minus होगा x की cube minus 1 by x की cube is equal to m की cube minus 3m यहां minus में था मतलब यहां पर plus में हो जाएगा तो हमने देखा जा हमें दे रखा था x plus 1 by x की power is equal to 4 हमें नहीं खाना था x की q प्लस 1 प्लस x की q तो हमें formula कहा था m3-3m जब दोनों जगा positive थे minus आगया था अब दोनों जगा यहाँ पर negative है इस वाले question के अंदर तो निकालना m3-3m यह बात द्यान रखने हैं जब m3-3m में होगा तो बीच में positive sign आएगा बीच में हाँ positive होगा तो minus का sign आगा यह बात ध्यान रखने हैं बस जैसे मैंने भी आपको बताया था पहले x-1 by x अगर 5 दे रखा हो और हमें निकालना हो x का square प्लस 1 by x का square का formula होता है short 3 होती m square plus 2 मतलब की 5 का square 25 plus 2 27 इसका answer आएगा हमने 2-3-3 second के अंदर निकाल लेंगे मगर मैं just for information आपको एक और बात बता रहा हूँ एक और formula हमारे पास होता है a plus b का whole square is equal to a minus b का whole square plus 4ab बाता हो उसको proof खरे कैसे a plus b का whole square a square plus b square plus 2ab is equal to a square plus b square minus 2ab इसका formula होता है a minus b का whole square का plus 4ab जह हम लगाते है minus 2ab plus 4ab होता है plus 2ab तो हम दोनों left hand side is equal to right hand side आगे मतलब यह बात proof है कि a plus b का whole square is equal to a minus b का whole square plus 4ab होता है तो मैं आपको इस बात बताना चाहता हूँ अगर हमें यहाँ पे x minus 1 by x दे रखा हो तो इससे हम x plus 1 by x कैसे निकाल सकते हैं यह बात सीख लो यहाँ पे x plus a यहाँ पे लिखा है a plus b मैं दे लिख सकता हूँ यहाँ पे x plus 1 by x a की देख लिख दी है मैंने x और b की देख दी है 1 by x का whole square is equal to x की देखा मैं रख रहा हूँ x minus 1 by x का whole square plus a multiply b लिखा है तो मतलब यहाँ पे x multiply 1 by x यहाँ पे cancel out हो जाएगा प्लस होएगा यहाँ पे 4 आपको जिसकी value निकाल नहीं है वो निकाल सकते हैं यहाँ पे दे रखा x minus 1 by x की value दे रखी 5 तो यहाँ पे 5 का square plus 4 मतलब की 5 का square आ गया 25 plus 4 29 29 answer आ गयी 29 अब हमार पास पता लग गई 29 क्या है x plus 1 by 29 ठीक है अब हमें क्या है यहाँ पे easy हो जाता है कई गार students होते है examination hall में यह confused होते है x minus 1 by x में यहाँ पे m square minus 2 formula था या फिर m square plus 2 था इसके लगर आपको यह निकालना पड़े x plus 1 by x तो बहुत ही असानी से आप यह निकालना पड़े x minus 1 by x के थुरू x plus 1 by x इसका answer आया है under root 27, 29 under root 29 इसका answer आगया अगर हमें निकाला हो यहाँ यहाँ पे हमार को एक बात पड़े लग गई यहाँ पे x plus 1 by x की value क्या है under root 29 और हमें निकालना है x square plus 1 by x square तो मतलब कि क्या formula होता है m square minus 2 m square 29 का square आएगा 29 under root है उसको उपर square है तो यहाँ पे हट दाएगा यह under root हट दाएगा minus 2 answer आया 27 तो आप इसको इस सरी के से भी निकाला होता है हमारा इस से भी answer आया था मगर अगर आप भूल जो एक्जाम में plus 2 लगाते है minus 2 लगाते है तो आप यह वाला formula भी याज़ सकते हो a plus b का whole square is equal to a minus b का whole square plus 4ac यह भी formula होता है जिसके थुरू आप a plus a minus a a plus 1 by x sorry x plus 1 by x की value भी निकाल सकते हो जिसके बाद फिर यहाँ से आप कर सकते हो m square minus 2 यह तो हर केसी को याद होता है मगर negative और positive में थोड़ा सा confusion होयाती है positive और positive में confusion नहीं होती जाता students को रटे भी होते हैं m square minus 2 इसकी answer होता है अगर हम x plus 1 by x से x square plus 1 by x की square पर जाते हैं तो अब start करते हैं बहुत बढ़ी है बढ़ी है questions जो मैंने पहले pick करे हुए जो previous year में questions नहीं है वो सारे के सारे है तो अभी दक जितना हमने पड़ा उसका रीकिया आप कर लेते हैं अगर हमें x plus 1 by x की value दे रखी हो तो हमें x square plus 1 by x square का formula क्या लगाना है अगर हमें x minus 1 by x की value दे रखी हो और हमें पूछा जाए x square plus 1 by x square तो हमें लगाना है m square plus 2 यह वही वाले चीज़े मैंने जो आपको last में बताई है और यह है normal यह है back gear x square plus 1 by x square अगर m दे रखाओ तो आपको निकालना हो x plus 1 by x तो आएगा under root में m plus 2 ठीक है और यह आपको बताया मैंने अभी आपको बताया x plus 1 by x is equal to अगर m हो तो हमें अगर पूछा जाए x square plus 1 by x square तो value आएगी इसकी m का square minus 3m और अगर यहाँ negative में होगा negative में पूछा जाए तो यहाँ पे जो हमें short tick लेगी इसमें positive का sign आएगा अगर positive होगा और positive में पूछा जाए तो यहाँ पे negative का sign आएगा बस आपने यह बात ध्यान रखने है short trick अप्लाइ करते हैं और अगर x plus 1 by x is equal to a दे रखा हो तो हमें x की power 4 plus 1 by x की power 4 निकालनी हो यह find out करना हो तो formula लगाएंगे हम a की power 4 मतलब यह जो दे रखा होगा यहाँ पे इसकी a की power 4 minus 4 a square plus 2 या फिर 2 बार लगाएंगे m square minus 2 दो बार लगाएंगे m square minus 2 निकलेगा एक बार m square minus 2 निकलेगा x square plus 1 by x square दूसरी बार लगाएंगे m square minus 2 तो निकल जाएगा हमारा x की power 4 plus 1 by x की power 4 दोनों में से आप कोई भी formula अपलाएं कर समयते हो हमें दे रखाया x की power 4 plus 1 by x की power 4 is equal to 529 find out करने के लिए बोला x3 q plus 1 by x3 q इसका direct कोई formula नहीं होता अगर मैं बता भी दूँगा आपको तो इतना जादा confusing हो जाएगा कि आप उसको exam में apply करोगे तो बहुत अदा time taking हो जाएगा तो हमें ये देखना है जो हमें given है और जो मैं find out करना है उसके लिए क्या क्या formula हमें apply करने पढ़ेंगे पहले हम जाएंगे x की power 4 से जाएंगे x square plus 1 by x square back gear formula लगाएंगे फिर दुबार हैं हहां से लगाएंगे x plus 1 by x का then x plus 1 by x से लगाएंगे x की cube प्लस 1 by x की cube जल्दी लगाएंगे देखो कैसे back gear formula क्या होता है under root m plus 2 under root m plus 2 under root m क्या है m की value है ये 5 under root 5 27 plus 2 आगया under root 5 29 5 29 किसका square होता है 23 का ठीक है हमार पास value हो गई x square plus 1 by x square की value हो भी 23 फिर दुबारा एक बार back gear लगाएंगे back gear को हम उपने दुबारा से लगाएंगे under root m plus 2 m की value है 23 23 plus 2 25 किसका square होता है 5 का तो मतला हमें एक बात पता लग गई x plus 1 by x अगर 5 आ गया मैंने भी आपको सारी short trick बताई है अगर x plus 1 by x अगर 5 आ गया हमें निकालना है x q q plus 1 by x q q तो formula लएगा short trick लएगी m cube minus 3m positive positive short trick में negative ये बात मैंने आपको याद कराई थी ठीक है m q q minus 3m उस सारे के सारे short trick बी में आपके clear गढ़ चुका हूं और साथ में basic concept में आपको उदा चुका हूं ठीक है न m q q 5 q q q मतलब 125 minus 3 into m मतलब 5 3 5 जा 15 करना ये 10 second के अंदर अंदर हमें short trick तभी समाझ आएगी जहां हमारे सारे basic concept क्लियर रहेंगे और basic concept में सारे के सारे में clear करा रहा हूं धीरे धीरे हमें एक ये चीज़ गिवन है ये चीज़ हमें फाइंड आट करनी है x की पावर 4 plus 1 by x की पावर 4 और हमें 4 option दे रखी है हम इसको कहें solve करेंगे यहां से हमारे को given है x minus 1 by x की पावर है जो मतलब value है वो है 6 है हमें इस से जाना होगा कहां पर x square plus 1 by x square then उसके बाद यहां से x square plus 1 by x square से निकल लेंगे x की पावर 4 plus 1 by x की पावर 4 तो x minus 1 by x जब दे रखा हो और हमें निकालना हो x square plus 1 by x square तो आपको formula यह चौटरी क्या तक नहीं है m square plus 2 आएगा यहां पर m square plus 2 मला 36 का square मला से m है यहां यहां पर 6 6 का square 36 plus 2 38 यह किसकी value आ गई? x square plus 1 by x square की अब यहां से यहां जाने के लिए x square plus 1 by x square से हमें निकालना है x की power 4 plus 1 by x की power 4 तो क्या formula लगाएंगे m square minus 2 यह बात आप आपने ध्यान रखनी है यह short tricks जो है आपको बार-बार rewind तब होएंगी यह आप बार-बार practice कर लोगे m square 38 का square होता है 1444 minus 2 1442 इससा correct option है मतलब option number भी correct है ठीक है अगर आपको समझ आ रही है तो वीडियो को like करें और comment करके बताएं कि सर यह तरीके से बहुत जल्दी जल्दी हम question कर पा रहे है अगर नहीं समझ आ रहा तो मुझे फिर भी comment करें कि सर आप जल्दी कर आ रहे हो और थोड़ा दिखरा दोंगा फिर मैं आपक प्रफोडियो के अंदर हमें पूछा गया x2 plus 1x2 x3 जब यह दे रखा हो तो x2 plus 1x2 के लिए formula क्या होता है m2-2 मार 2 का square 4-2 2 value किसकी आ गई x2 plus 1x2 की मैं दोबार आता हूं आपको यहां मैंने लगाया m2-2 इससे इस पर जाने के लिए m2-2 m की value है 2 2 का square 4 4-2 answer आया 2 अब यहां से इस पर जाने के लिए value क्या होती है x plus 1 by x अगर दे रखा हो x की q plus 1 by x की क्यों आपने निकालना हो तो formula होता है m3-3m m3-3m मतलब की m3 2 की cube क्या होगी 8-2 3 into 2 m की value क्या है आपर 2 3 into 2 6 आ गया 8-6 फिर 12 से 2 तो इसकी value भी 2 आ गई 2 2 is a 4 इसका correct option है तो हम यहां पर इस तरीके से question करने सिख रहे हैं जल्दी जल्दी with the help of short tricks उसके पहले आपको basic बता चुका हूँ थैंक यू सो मुच